हेलो एवरीवन, मेरा नाम है प्रिया मंगलानी और आपका Clear Concepts में बहुत बहुत स्वागत है। ये एक ऐसा चैनल है जहाँ पे आपके सारे स्कूल के कॉन्सेप्ट्स एकदम इजी तरीके से क्लियर हो जाते हैं। सो बिना किसी रुकावट के चलो शुरू करते हैं। Ahoy hoy everyone, welcome to another session of Sanskrit. शुरू करते हैं ये सेशन प्रार्थना के साथ। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। नमामि शारदां देवीं वीणापुस्तकधारिणीं विद्यारम्भं करिष्यामि प्रसन्ना भव सर्वदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। संस्कृतं ये प्रशंसन्ति ये प्रशंसन्ति संस्कृतिं स्वदेशं ये च शंसन्ति धन्यं जीवन्ति ते नराः। सो बच्चा लोग, पिछले लेक्चर में, पिछले तीन सेशंस में हमने सीखा कि संस्कृत में हम सेंटेंसेस कैसे लिखते हैं, masculine gender, feminine gender and neuter gender में। अगर आपने वो वीडियोस पहले नहीं देखे हैं तो मेरा ये रिक्वेस्ट है आपसे, पहले आप वो वीडियोस देखो ताकि आपको ये वाला लेक्चर अच्छे से समझे, ठीक है? ओके, सो आज हम लोग संस्कृत में सेंटेंसेस कैसे लिखते हैं वही सीखने वाले हैं। लेकिन जैसे आपको मालूम है, इंग्लिश में जब हम प्रोनाउन सीखते थे तो उसमें आपको ये आया था first person, second person, third person, right? Pronoun के थ्री पर्सन्स होते हैं, first person, second person, third person. Hindi में भी प्रोनाउन के थ्री, अ, तीन पर्सन होते हैं। उसी तरह संस्कृत में भी प्रोनाउन के there are three persons, okay? आज हम लोग वो पर्सन्स के हिसाब से संस्कृत का सेंटेंसेस कैसे फॉर्म करते वो सीखने वाले हैं, ठीक है? उसमें से जो फर्स्ट पर्सन है यानी कि जो प्रथम पुरुष है वो ही हम लोग ने पिछले तीन लेक्चर्स में सीखा है। आज हम लोग बाकी के दो पर्सन्स भी सीखने वाले हैं, ठीक है? सो बिना किसी रुकावट के चलो अभी हम लोग अपना टेबल बनाते हैं एंड हम लोग डायरेक्टली सीखते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम लोग टेबल बना रहे हैं इधर, ठीक है? And I am making Three columns okay अभी ये वाले टेबल में हम लोग जेंडर एंड वचन जो हम लिखते हैं वो नहीं लिखेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी अंडरस्टूड है, ठीक है? अभी यहाँ पे हम लोग सबसे पहला जो सीखने वाले हैं वो है फ़र्स्ट पर्सन या या फिर आप उसको बोल सकते हो प्रथम पुरुष, ठीक है? सो इसका नाम क्या है? प्रथम पुरुष, यानी कि फ़र्स्ट पर्सन, ठीक है? अभी यहाँ पे जैसे हम लोग हमेशा लिखते हैं, यहाँ पे इधर आएगा एक वचन, यहाँ पे आएगा द्विवचन या फिर दो वचन, एंड यहाँ पे आएगा बहुवचन, ठीक है? ओके, अभी आपको मालूम है कि फ़र्स्ट पर्सन में एक वचन में या तो ही होएगा, ठीक है, या तो ही होएगा, या तो शी आता है, या तो फिर दैट आता है, ठीक है। एक वचन में प्रथम पुरुष में या तो ही आता है, या तो शी आता है, या फिर दैट आता है। जो हमने पिछले तीन लेक्चर्स में किया वही आता है, ठीक है, कंबाइन है उसका। दो वचन में, दो वचन में क्या आएगा? They both, है ना, they both या फिर that both, अगर न्यूटर रहेगा तो that both, ठीक है। एंड बहुवचन में क्या आएगा? They all, they all या फिर that all, okay. सो एक वचन is he, she और दैट, दो वचन is they both and बहुवचन is they all, ठीक है। अभी आपको मालूम है प्रथम पुरुष में यानी कि क्या आ जाएगा? ही। अभी मैस्कुलाइन जेंडर का हमने सीखा था, ही मतलब सह, ठीक है, यहाँ पे सह आएगा। They both means तौ, सह तौ, एंड they all मतलब ते। सो ये मैस्कुलाइन जेंडर का है, सह तौ ते, ठीक है। अभी शी अगर रहेगा तो फेमिनाइन जेंडर में क्या आता है? सा, ठीक है, शी मतलब सा, एंड अगर टू गर्ल्स रहेंगी तो ते, एंड अगर मोर देन टू गर्ल्स तो ताहा, सा ते ताहा, ठीक है। एंड अगर न्यूटर रहेगा, दैट रहेगा, तो हम क्या लिखेंगे? तत्, तत्। एंड अगर there are two objects then we write तत् ते, and if there are more than two objects we write तानी, तत् ते तानी, ठीक है। सो ये प्रथम पुरुष में आता है, this all of this is first person, ठीक है। In first person we write he, she और दैट, ठीक है। सह तौ ते, सा ते ताहा, तत् ते तानी, ठीक है। अभी वर्ब क्या रहेगा? तीनों का verb is going to be same, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ वचन के हिसाब से वर्ब चेंजेस। सो इन एक वचन we write पठति, ओके, पठति। एंड इन दो वचन we write पठतः, पठतः। एंड इन बहुवचन we write पठन्ति। ओके, सो आप प्लीज़ ये नोट डाउन कर दो अपने नोटबुक में, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एंड, uh, जैसे मैं बोलती हूँ हमेशा नोटबुक एंड पेन साथ में रखो। सो, हमने क्या सीखा? प्रथम पुरुष में सह पठति, तौ पठतः, ते पठन्ति, सा पठति, ते पठतः, ताः पठन्ति, तत् पठति, ते पठतः, तानि पठन्ति। Okay, verb is going to be the same. So ये है प्रथम पुरुष। अभी मैंने क्या बोला, मैं आपको और दो पर्सन्स इंट्रोड्यूस करने वाली हूँ जो न्यू होने वाले संस्कृत में आपके लिए। सो, इसके बाद वाला जो रहने वाला है वो होने वाला है हमारा मध्यम पुरुष। ठीक है, मध्य, मध्य मीन्स मिडिल। ठीक है, सो ये है हमारा मध्यम पुरुष का टेबल। सो ये भी बना दो ध्यान से। लेट्स राइट here म ध आधा य एंड म हलंत। ठीक है, मध्यम पुरुष। ठीक है, अभी मध्यम पुरुष में क्या आता है, पहले मेरे को एक वचन लिखने दो। यहाँ पे इधर आएगा एक वचन, इधर आएगा द्विवचन एंड इधर आएगा बहुवचन। ठीक है, अभी मध्यम पुरुष means middle person. So middle person में क्या आता है, यू। ठीक है, you, you both, you all. Okay, you all, you, you both, you all. समझा आपको? ये मध्यम पुरुष में आता है। सो यू को संस्कृत में हम क्या बोलते हैं? यू को संस्कृत में हम बोलते हैं त्वम। ठीक है, यू को संस्कृत में बोला जाता है त्वम। You both, you both को संस्कृत में बोला जाता है युवाम, युवाम, युवाम। And you all, you all को संस्कृत में बोलते हैं यूयम, You यम। त्वम means you, युवाम means you both, यूयम means you all. त्वम, युवाम, यूयम। ठीक है। सो इस तरीके से हम लोग इसका, अ, फर्स्ट लेटर जो है, जो प्रोनाउन है, वो मध्यम पुरुष में लिखते हैं, त्वम, युवाम, यूयम। अभी यहाँ पे एक ट्विस्ट आता है, ठीक है। जब भी पर्सन चेंज होता है, ठीक है, अब आप क्या कर रहे हो, आप पूरा का पूरा पर्सन चेंज कर रहे हो। ला-, आप ही, she, that से डायरेक्टली अब आप मध्यम पुरुष में आ गए, you, you both, you all. So अगर पर्सन चेंज होएगा तो वर्ब भी चेंज होगा, ठीक है। सो मध्यम पुरुष का जो वर्ब रहने वाला है वो थोड़ा डिफरेंट रहने वाला है, ठीक है। हम पठति, पठतः, पठंती यहाँ पे नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, त्वम पठसि, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ मध्यम पुरुष में यूज होएगा, समझ रहे हो आप, because ये अभी त्वम, युवाम, यूयम मध्यम पुरुष में। सो त्वम का verb is going to be पठसी, अगर if it is in एक वचन it is going to be पठसी। बहु, अ, सॉरी, द्वि-, द्विवचन में it is going to be पठथः, पठथः, पठथः। And if it is in बहुवचन it is going to be पठथ, ठीक है, पठथ। सो त्वं पठसि मीन्स you read, युवां पठथः means you both read, यूयं पठथ means you all read. Okay, so please ये नोट डाउन करो अपने नोटबुक में, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मध्यम पुरुष में first letter of course is going to be different because it is a totally another person and verb is also going to be different. पठसी, पठथः, पठथ, ठीक है। कोई भी अगर सेकेंड पर्सन में आपको दिखा, यानी त्वम, युवाम, यूयम दिखा, आपको ये वर्ब इस्तेमाल करना है। ओके, बस मध्यम पुरुष में यही होता है, त्वम, युवाम एंड यूयम। अभी नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट हमारा होने वाला है जो हम लोग, अ, लास्ट वाला जो पर्सन सीखने वाले हैं, ठीक है, एक न्यू पर्सन हमारे लिए है ये, ये होने वाला है उत्तम पुरुष, ठीक है, उत्तम, उत्तम पुरुष। जब हम लोग ये नाम सुनते उत्तम, ठीक है, आपने सुना रहेगा ये हिंदी में भी नाम उत्तम, अति उत्तम, है ना। सो उत्तम जो है वो सबसे ऊपर वाला पुरुष है, फर्स्ट पर्सन से भी ऊपर, फर्स्ट से ऊपर, उत्तम, ऊपर, उ, you for Uttam and you for ऊपर, फर्स्ट से ऊपर, उत्तम है ये पुरुष। सो देखते हैं इसमें क्या आता है। एक वचन है ये, यहाँ पे आएगा द्विवचन एंड यहाँ पे आएगा हमारा बहुवचन, ठीक है। सो उत्तम पुरुष मीन्स जो तुम खुद के बारे में बोलते हो, यानी तुम। तो कैसा होएगा, एक वचन में it's going to be I, ठीक है, क्योंकि तुम उत्तम हो। उत्तम मीन्स फर्स्ट से भी ऊपर वाला पर्सन। तो तुम अपने बारे में जब बात करते हो तो तुम उत्तम पुरुष में बात कर रहे हो, आई। एंड अगर दो है तो तुम बोलोगे we both, ठीक है, we both. And अगर बहुवचन है तो हम बोलते हैं we all. I hope आपको ये समझ रहा है कि मैंने क्या बोला। उत्तम पुरुष मीन्स तुम उत्तम हो, ठीक है। तो तुम जब खुद को, खुद के बारे में बात करते हो तो तुम कैसे बोलते हो, आई, फिर we both and we all, ठीक है। I hope ये आपको क्लियर हो गया कि ये पर्सन कहाँ पे स्टैंड करता है, ठीक है। अभी आई, आई को, अ, संस्कृत में बोलते हैं अहम, ठीक है। ये फर्स्ट लेक्चर में ही हमने किया था अहम, ठीक है, ये हो है अहम। And we both, we both means आवाम, आवाम, ठीक है। And we all, we all means वयम, ओके। सो अहम, आवाम, वयम। I means अहम, we both means आवाम, we all means वयम, ठीक है। Now again पूरा का पूरा पर्सन चेंज हो गया है, पर्सपेक्टिव ही चेंज हो गया है, ठीक है। सो पर्सन अगर चेंज हो गया तो इसका भी verb is going to be different. So अहम का वर्ब रहेगा पठामी, अहम पठामी, ये एक वचन में हम यूज करते, अहम पठामी। And if it is two, uh, two people we से आवाम पठावह, आवाम पठावह, ठीक है। एंड अगर, uh, if there are more than two people we से वयम पठामह, पठामः। पठामि, पठावः, पठामः। अहं पठामि, I read. आवां पठावः, we both read. वयं पठामः, we all read. Okay, so इस तरीके से we learned three persons today. ठीक है, फर्स्ट अभी देखो, how will you remember all of this? The best way to remember this is from Uttam Purush. ठीक है, उत्तम पुरुष जो है वो खुद के बारे में हम बात कर रहे हैं। सो उत्तम पुरुष एंड मध्यम पुरुष जो है वो सबसे इजी है, क्योंकि आप देख सकते हो उत्तम पुरुष में सिर्फ यही तीन आते हैं, अहम, आवाम, वयम, I, we both, we all. ठीक है, then मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष मीन्स त्वम, युवाम, यूयम। ठीक है, यानी कि उसमें क्या आएगा, you, you both, you all. Hmm, I hope आप अपने नोटबुक में देख रहे हो। एंड प्रथम पुरुष में, प्रथम पुरुष में एक्चुअली मैस्कुलाइन, फेमिनाइन, न्यूटर ये आ जाता है, ही, शी या फिर दैट। फिर उसमें क्या आएगा, सह, तौ, ते, सा, ते, ताहा, तत्, ते, तानी। सो प्रथम पुरुष में ही सबसे ज़्यादा एक्चुअली प्रोनाउंस है। ठीक है, बट उत्तम पुरुष एंड मध्यम पुरुष में एक ही है सिर्फ। ठीक है, सो इस तरीके से आप याद रख सकते हो। मैं आपको एक बार, अ, प्ले करके दिखा देती हूँ कि हमने क्या सीखा। ठीक है, सबसे पहले हम लोग ने सीखा प्रथम पुरुष। ठीक है, प्रथम पुरुष में हम लोग ने सीखा कि एक वचन, ब-, दो वचन और तीन वचन हमको मालूम है। प्रथम पुरुष में सबसे इम्पोर्टेंट ये याद रखो कि ही, शी या फिर दैट आता है। ठीक है, एंड दो वचन में आता है they both या फिर that both, and बहुवचन में आता है they all या फिर that all. सो सह, तौ, ते, this is masculine. सा, ते, ताहा फेमिनाइन। तत्, ते, तानी neuter. Okay, and verb is पठति, पठथः, पठत, अ, पठन्ति। ओके, पठति, पठतः, पठन्ति। एंड मत, अब इसके बाद क्या सीखा, मध्यम मतलब बीच का, मध्यम पुरुष। सो मध्यम पुरुष में क्या आता है, you, you both and you all. Okay, you, you both, you all. इसमें क्या आएगा, त्वम, युवाम, यूयम। ठीक है, एंड इसका वर्ब is पठसि, पठथः, पठथ।
ठीक है? So don't get confused. And last जो पर्सन हमने सीखा वो क्या था? उत्तम पुरुष। ठीक है, उत्तम मीन्स फर्स्ट से भी ऊपर, अति उत्तम। एक वचन, द्विवचन एंड बहुवचन। इसमें क्या आएगा? अहम means I, we both and we all. Okay, so अहम, आवाम एंड वयम। ओके, एंड इसका क्या है वर्ब? पठामी, पठावह, पठाम। ओके, सो इस तरीके से हम लोग ने ये सीखा है। ठीक है, अभी how will you retain this, ये याद रखने के लिए एक टिप चाहिए अगर आपको। सो, उसके लिए हम लोग एक स्टोरी याद रख सकते हैं। ठीक है, बेस्ट है, बेस्ट एग्जाम्पल है स्टोरी की। बस ये इमेजिन करो स्टोरी, आपको हमेशा हमेशा के लिए याद आ जाएगा कि उत्तम पुरुष कहाँ पे स्टैंड करता है, मध्यम कहाँ पे स्टैंड करता है, एंड आप आराम से कभी भी याद रख सकते हो। Okay, so just imagine this story का नाम है राजा रानी दरबार। ठीक है, राजा रानी दरबार, याद रखो ये। अभी एक दरबार है, एंड उस दरबार में राजा एक तरफ बैठा है अपने थ्रोन में एंड रानी उसके बाजू में बैठी है। ठीक है, एंड दरबार में सबसे पहला पर्सन वॉक करके आया है। ओके, सबसे पहला पर्सन वॉक करके आया है। अभी राजा, राजा is going to be Uttam, राजा का नाम है उत्तम। सो, राजा खुद को कैसे बोलेगा, पहले नाम याद रख देते, चलो राजा का नाम है उत्तम। ओके, बाजू में रानी है तो रानी है मध्यम, रानी का नाम क्या है? मध्यम। और जो पहला पर्सन वॉक करके आया दरबार में, I hope आप ये इमेजिन करो, पहला पर्सन वॉक करके आया है उसका नाम है फर्स्ट पर्सन, क्योंकि वो पहला पर्सन वॉक करके आया है। अभी जो उत्तम है, राजा जो है, राजा खुद को कैसे बताएगा? आई, है ना, राजा बोलेगा आई, फिर उसके बाद राजा और रानी को इंट्रोड्यूस करके we both, and then सबको बोलने के लिए we all. ठीक है, अभी वही राजा अपनी रानी को कैसे इंट्रोड्यूस करेगा? You, okay, मध्यम है वो, सो you, फिर उसके बाद रानी और फर्स्ट पर्सन को you both and then you all. ठीक है, पूरा दरबार you all. And उसके बाद जो पहला पर्सन वॉक करके आया है दरबार में, जो उनके सामने खड़ा है, उनको राजा पॉइंट आउट करेगा। अभी पॉइंट आउट करेगा तो वो कोई भी जेंडर का हो सकता है, या तो वो ही हो सकता है, या तो वो शी हो सकता है, या तो कोई ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, तो दैट भी हो सकता है, ही, शी और that. सो वो उसको बोलेगा ही, शी और that, and वो उसके वचन के हिसाब से फिर वो उसको बोलेगा सह तौ ते, सा ते ताह, तत् ते तानी। ओके, सो इस तरीके से आप ये राजा रानी दरबार बस याद रखो तो आपको याद रहेगा कि कौन उत्तम है, कौन मध्यम है एंड कौन फर्स्ट पर्सन है। ठीक है।
सो, यहाँ पे अभी हम लोग देख सकते हैं कि मैंने सिर्फ और सिर्फ पुरुष तालिका बनाई है। आप भी अपने नोटबुक में बना सकते हो। मतलब मैंने सिर्फ और सिर्फ पर्सन्स का टेबल बनाया है, वर्ब मैंने साथ में नहीं जोड़ा है ताकि आपको इजी पड़े, ठीक है। सेपरेटली मैंने बनाया है पुरुष तालिका। सो प्रथम पुरुष में आप देख सकते हो यहाँ पे है एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। प्रथम पुरुष में मैस्कुलाइन, फेमिनाइन, न्यूटर जेंडर आते हैं एंड उसमें सह तौ ते, सा ते ताहा, तत् ते तानी, ठीक है, ये आता है। एंड उसके बाद आता है मध्यम पुरुष। मध्यम पुरुष में आता है त्वम, यु वाम, यूयम, you, you both, you all. And Uttam Purush में क्या आता है? अहम, आवाम, वयम, I, we both, we all. Okay, I prefer, मतलब I prefer कि you remember from Uttam Purush, then Madhyam Purush and then Pratham Purush, ठीक है। अहम, आवाम, वयम, त्वम, युवाम, यूयम एंड उसके बाद प्रथम पुरुष जो है, ठीक है। एंड राजा रानी दरबार का याद रखो, यहाँ पे रहेगा हमारा राजा, यहाँ पे रहेगी हमारी रानी एंड यहाँ पे रहेगा फर्स्ट पर्सन। सो राजा, रानी एंड दरबार, ठीक है, ये आप याद रखो। ये उत्तम पुरुष है, ये मध्यम है एंड ये फर्स्ट पर्सन है, ठीक है। सो इस तरीके से I think आपको याद हो जाएगा कि कौन क्या है। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्रियापद तालिका, ठीक है। मैंने सिर्फ और सिर्फ, अ, तीनों जो पुरुष है, जो थ्री पर्सन्स है, उनका मैंने सिर्फ और सिर्फ क्रियापद यहाँ पे लिखा है, ठीक है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो पठ एक पप, ठीक है, ये आपको हमेशा लिखना है, ये जैसा है वैसे का वैसे ही कॉपी करो। लट लकार हो, यानी कि ये सारे के सारे जो वर्ब्स है they are in present tense. Same in English, present tense past tense जैसे रहता है वैसे ही सेम संस्कृत में भी रहता है। For now you only have present tense, okay. So एक वचन, दो वचन, बहुवचन you can see and पुरुष का नाम भी यहाँ पे लिखा गया है, ओके। सो इन प्रथम पुरुष the verb is going to be पठति, पठतः, पठन्ति। Hmm? In Madhyam Purush verb is going to be पठसि, पठथः, पठथ, ठीक है। And in Uttam Purush the verb is going to be पठामि, पठावः, पठाम।
ठीक है, पठामः, सॉरी, पठामि, पठावः, पठामः। ओके, सो दिस इज, मैंने अलग अलग टेबल्स बनाए हैं, प्लीज़ ये नोट डाउन कर दो अपने नोटबुक में। अभी हम लोग देखने वाले हैं how to make sentences, okay, in all three persons now. हमने पिछले लेक्चर में जो सीखा वो सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट पर्सन के ऊपर सेंटेंसेस सीखा। आज हम लोग ने और दो पर्सन सीखे, मध्यम एंड उत्तम पुरुष। सो उसके बेसिस पे हम सेंटेंसेस कैसे फॉर्म कर सकते हैं हम लोग अभी देखने वाले हैं एंड सब एक साथ अप्लाई करने वाले हैं। ठीक है, सो ये भी मेरा रिक्वेस्ट है, आप ये प्लीज़ नोट डाउन करो। एंड जैसे इधर लिखा गया है आप ये सब जो है ये फाइव सिक्स टाइम्स लिखो तो आपको याद हो जाएगा। सो अहम, पहले हम देखेंगे कि क्या है बेसिकली। वेट, सो अभी हम देखेंगे कि क्या है पहले जो उत्तम पुरुष का हम पहले देखने वाले हैं सेंटेंसेस। ठीक है, सो ये है अहम, आवाम एंड वयम। ओके, हम लोग सिर्फ उत्तम पुरुष के सेंटेंसेस देखने वाले। सो अहम पठामि, ठीक है, उत्तम पुरुष का वर्ब is पठामि। अहम पठामि, आवाम पठावः, वयम पठामः। ओके, अहम हसामि, आवाम हसावः, वयम हसामः। अहम चलामि, आवाम चलावः, वयम चलामः। अहम धावामि, आवाम धावावः, वयम धावामः। अहम खादमि, आवाम खादावः, वयम खादामः। ठीक है, सो जहाँ पे भी अहम, आवाम, वयम आया आपको यही लिखना है, पठामि, पठावः, पठामः। ठीक है, I hope ये क्लियर है। उसके बाद हम लोग मध्यम पुरुष देखने वाले हैं। मध्यम पुरुष इज त्वम, युवाम, यूयम। ठीक है, you, you both, you all. त्वम पठसि, ठीक है, इसका देखो वर्ब चेंज हुआ, पठसि। त्वम पठसि, युवाम पठथः, यूयम पठथ। त्वम हससि, युवाम हसथः, यूयम हसथ। त्वं चलसि, युवां चलथः, यूयं चलथ। त्वं धावासि, युवां धावथः, यूयं धावथ।
त्वं खादसि, युवां खादथः, यूयं खादथ। सो you can see यहाँ पे पठामी था, यहाँ पे पठसी हो गया। वर्ब का मेन जो है फंक्शन, जो मीनिंग है वो सेम ही है। पठ मीन्स रीड, हस मीन्स लैफ, चल मीन्स वॉक, धाव मीन्स रन, खाद मीन्स ईट, बट उसका जो एंडिंग है वो चेंज हो गया। यहाँ पे पठामी था, यहाँ पे पठसी है, हसामी था, यहाँ पे हससी है। I hope I you can see the difference. ठीक है, now last is Pratham पुरुष। Pratham पुरुष में सबसे पहले ये क्या है, मैस्कुलाइन। सो सह तौ ते, सह पठति, तौ पठतः, ते पठन्ति। देखा कैसे चेंज हो गया, यहाँ पे ती तह अंति आ गया, पठ ती पठतः पठन्ति। सह हसति, तौ हसतः, ते हसन्ति। सह चलति, तौ चलतः, ते चलन्ति। मेरे पीछे पीछे बोलो। सह धावति, तौ धावतः, ते धावन्ति। सह खादति, तौ खादतः, ते खादन्ति। ठीक है, उसके बाद फेमिनाइन। फेमिनाइन is सा ते ताहा। ओके, सो यहाँ पे एक एक ही एग्जाम्पल में लिखा है, सा कन्या पठती। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने मेन सब्जेक्ट भी डालने का ट्राई किया है। मेन सब्जेक्ट यानी कि नाउन। ठीक है, सा कन्या पठती, कन्या मीन्स गर्ल। ठीक है, सा कन्या पठती, सो एक वचन में आ आता है कन्या। सा कन्या पठती, ते कन्ये पठतः। ठीक है, कन्ये मीन्स टू गर्ल्स, ते कन्ये पठतः, ताः कन्याः पठन्ति। ठीक है, सो मेनी गर्ल्स is कन्याः पठन्ति। सा नदी, नदी मतलब ये ई में एंड हो रहा है, फेमिनाइन ही है ये। फेमिनाइन में या तो आ में एंड होता है या तो ई में एंड होता है, जैसे कि प्रिया, अंजलि। ठीक है, सो फेमिनाइन या तो आ में या तो ई में एंड होता है। सो सा नदी वहती, सो एक वचन में नदी रहेगा, सा नदी वहती। ते नद्यौ वहतः। ठीक है, नद्यौ, सो अगर दो रहेंगे सो नदी का क्या हो जाएगा, नद्यौ। ठीक है, ते नद्यौ वहतः, ताः नद्यः वहन्ति। ठीक है, if there are more than two rivers we say ताः नद्यः वहन्ति। ओके, तत् अभी आ गया न्यूटर। तत् अपत्यम पठति।
ठीक है, तत् अपत्यम पठति मीन्स that baby reads. ते अपत्ये पठतः, टू बेबीज is अपत्ये, ते अपत्ये पठतः, टू बेबीज रीड। तानि आपत्यानि पठन्ति। Okay, they all babies read. So इस तरीके से मैंने लास्ट में थोड़ा सा मेन सब्जेक्ट यानी कि नाउन जो है वो भी डालने का ट्राई किया है। Don't worry, next lecture में हम लोग इसमें अच्छी तरीके से डिस्कस करेंगे so that you can write the sentence properly. For now you just focus on the first letter जो प्रोनाउन होता है, एंड आज आपने सीख लिया कि प्रोनाउन के भी तीन पर्सन्स होते हैं। ठीक है, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। ठीक है, ऑलवेज रिमेंबर फ्रॉम उत्तम पुरुष। उत्तम पुरुष इज राजा, अहम आवाम वयम। मध्यम पुरुष इज रानी, त्वम युवाम यूयम, एंड प्रथम पुरुष is the first person who walked in the darbar. So he can be he या फिर शी या फिर that. Okay, अभी मुझे चाहिए आप डायरेक्टली अपने टेक्स्ट बुक के पेज नंबर थर्टीन में आओ। ठीक है, we are going to solve this exercise and please keep your notebooks open जो हमने टेबल्स बनाई है, and you can refer to the table and you can answer along with me. अगर आपको समझ गया है तो आपको आंसर आ जाएगा। ठीक है, it's easy. So first question देखते हैं, योग्यम पर्यायम चिनुत लिखत च। ठीक है, बरोबर, अ, जो ऑप्शन है लेके हम लोग को लिखना है। ठीक है, फर्स्ट is अहम डैश। अभी अहम, अहम क्या था? उत्तम पुरुष। सो अहम के बाजू में वर्ब क्या आता है? आमी, पठामी। ठीक है, सो इसका बताओ, आप ही बोलो, उपविशामी करेक्ट आएगा कि उपविशामह करेक्ट आएगा? उपविशामी। ठीक है, अहम उपविशामी। ठीक है, सेकंड देखते हैं, डैश क्रीडामह। ओके, अभी, अ, रिमेंबर करो, अहम आवाम वयम एंड सबका। अभी देखो हम लोग को क्या दिया गया है, हम लोग को वर्ब दिया गया है, तो हम वर्ब याद रखने वाले हैं। वर्ब क्या था? पठामी, पठावह, पठामह। ठीक है, तो देखो लास्ट में मह आया है। You have to check with all the persons first. Okay, जैसा ओके लेट्स, uh, फर्स्ट सी कि कैसे हम करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर तुम लोग को ऐसा कुछ आया, so you have to check कि वो, uh, अपना ये पर्सन क्या है उसका।
Whether it is in first person, second person, ठीक है, Uttam पुरुष है, मध्यम पुरुष है कि प्रथम पुरुष है वो, ठीक है। अगर वो प्रथम पुरुष में होएगा तो आपको फिर मैस्कुलाइन, फेमिनाइन, न्यूटर भी देखना पड़ेगा, क्योंकि हमने देखो पहले के तीन टेबल में देखा था। सो, पहले आपको पर्सन देखना है, फिर उसके बाद आपको देखना है जेंडर क्या है, फिर उसके बाद आपको देखना है कि वो वचन कौन सा है, एक वचन, बहुवचन की दो वचन है, एंड उस हिसाब से आपको सब डालना है, ठीक है। तो डैश क्रीड़ा मह, सो मह मुझे मालूम है कि ये पठामी, पठावह, पठामह से है, Uttam पुरुष का है ये, ठीक है। सो Uttam पुरुष का फर्स्ट लेटर प्रोनाउन क्या होता है, या तो अहम होएगा, या तो आवाम होएगा, या तो वयम होगा। सो because वयम कम्स इन बहुवचन एंड क्रीड़ा मह will also come in बहुवचन, we will write वयम, ठीक है। यहाँ पे तो आपको इतना भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको ऑलरेडी ऑप्शन दिया गया है, या तो अहम या तो वयम। So you can just check, अहम क्रीड़ा मी आएगा, वयम क्रीड़ा मह आएगा, तो वयम करेक्ट है, ठीक है। थर्ड, वयम डैश, वयम भ्रमामि कि वयम भ्रमामह, वयम भ्रमामह। अगर आपके सामने टेबल है तो आपको ये समझ जाएगा, वयम भ्रमामह, ठीक है। वयम नमामि कि वयम नमामह, वयम नमामह, ठीक है। पठामि, पठावह, पठामह, ठीक है। डैश हसामी, अभी ये भी देखो क्या है, अहम हसामी कि वयम हसामी, अहम हसामी, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट जो एक वचन रहता है उसमें हम क्या लिखते हैं, पठामी, हसामी, अहम हसामी। सिक्स्थ देखो, डैश वदसी, ठीक है, अभी सी आया, सो ये देखो क्या हो गया, ये मध्यम पुरुष हो गया, ऑप्शन में भी मध्यम पुरुष के ही दिए गए हैं। त्वम वदसी कि यूयम वदसी, सो आप ही देखो टेबल में एंड बताओ, त्वम वदसी आएगा, ठीक है, it is in एक वचन, त्वम वदसी। सेवेंथ वन, डैश क्षिपत, क्षिपथ, ठीक है, सो त्वम क्षिपथ कि यूयम क्षिपथ, यूयम क्षिपथ, it is in बहुवचन, ठीक है। डैश नृत्यसि, त्वम नृत्यसि कि यूयम यूयम नृत्यसि, त्वम नृत्यसि, ठीक है, because it is in एक वचन। डैश लिखथः, त्वम लिखथः कि युवाम लिखथः, युवाम लिखथः, ठीक है, it is in दो वचन। यूयम डैश, यूयम पठसि कि यूयम पठथ, यूयम पठथ। Okay, so if you have the table and if you remember the table by practicing it again and again, you can do it आराम से। Okay, you also have options, so it is a good thing. Next ये वाला देखते हैं, क्रियापद रूपाणि लिखत। सो यहाँ पे उन्होंने बेसिकली हम लोग को क्या दिया है, यहाँ पे उन लोग ने हम लोग को सारी क्रियापदें दी है, ठीक है, सिर्फ मेन जो क्रियापद है वो दिया है। एंड उन्होंने बोला है कि आपको फर्स्ट लेटर को देखते हुए उस हिसाब से आपको क्रियापद लिखना है, मतलब वो कौन से पर्सन में है वो आपको पहले आइडेंटिफाई करना है एंड उसके हिसाब से आपको क्रियापद लिखना है। तो पहला वाला जो क्वेश्चन है उसमें क्या है, सह। अभी सह सबको मालूम है, it is masculine gender and it is in first person, प्रथम पुरुष है वो। सो सह क्या आता है, पठत, पठति, पठतः, पठंती, ठीक है। सो सह गद है तो क्या आ जाएगा, गदति, ठीक है, सह गदति। सेकंड क्या है, तौ डैश, तौ, सह तौ ते, तो ये भी प्रथम पुरुष है। सो पठति, पठतः, गर्जतः, ठीक है, तौ गर्जतः। Okay, you can do this on your own also and then you can check कि तुम्हारा सही है कि नहीं। Okay, try it on your own, pause the video, try on your own. इसी से ही आपको समझेगा कि आपको ये समझा है कि नहीं समझा है अभी तक जो भी हमने किया है, एंड then check कि तुम्हारा सही है कि नहीं। ते, ते is also in प्रथम पुरुष, सह तौ ते, एंड ते का बहुवचन इज वदंती, ठीक है, वदंती, पठति, पठतः, पठंती, वदंती, ठीक है। फोर्थ is सा ते ताहा, सो सा जल्पति, ते जपतः, ताहा जयंती, ठीक है। So only and only the verb is changing, but उसका एंडिंग जो है is going to be the same because it is in Pratham Purush only. Next क्या है, नेक्स्ट is त्वम। त्वम अभी क्या हो गया, मध्यम पुरुष हो गया, तो इसके verb is going to change. So त्वम कूजसी, ठीक है, पठसी, पठथः, पठथ। So you just have to change the main verb. So त्वम कूजसी। युवाम नमथः, ठीक है, एंड यूयम खादथ। ठीक है, I hope ये क्लियर हो गया। अभी नेक्स्ट क्या आ गया? अहम। अहम क्या है? उत्तम पुरुष। सो उत्तम पुरुष का वर्ब is change. उत्तम पुरुष का क्या है? पठामि, पठावह, पठामह। सो अहम क्रीडामि, आवाम हसावह, वयम वसामह। ओके, then अभी उसके बाद क्या आ गया है? युवकौ। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सिर्फ लास्ट का जो है वो देखना है, कौ, युवकौ। तो किसी से हो रहा है ये सह तौ। ओके, तो मतलब ये प्रथम पुरुष है। सो प्रथम पुरुष का क्या है? सह पठति, तौ पठतः, है ना। सो युवकौ तपतः, समझा? युवकौ तपतः आएगा। नेक्स्ट देखो पुरुषाः। अभी पहले क्या देखोगे आप? पुरुषाः, सा ते ताहा जैसे है ये, ठीक है, आहा। सो पुरुषाः एंड एक है बहुवचन में, सो पठति, पठतः, पठन्ति, धावन्ति। Okay, it is also in first person. Purusha is also in first person. You just have to see ending में क्या है। बालिकाः, सा ते ताहा, आहा आया, ठीक है। So it is also in first person प्रथम पुरुष एंड उसका क्या आएगा? भ्रमंती, बालिकाः भ्रमंती। नेक्स्ट is महिले एंड उसमें क्या आ रहा है? सा ते, ते है ना। एंड पठ, पठति, पठतः मीन्स महिले यजतः। ओके, सैनिकाः, सैनिकाः लास्ट में क्या आया है? विसर्ग आया है। सो it is in बहुवचन। सा ते ताहा बहुवचन है, सैनिकाः बहुत सारे सैनिक है। सो रक्षन्ति, ठीक है। कृषकः यानी कि एक ही कृषक है, एक ही फार्मर है। So it is going to be वपति। Okay, सो इस तरीके से we did our entire exercise and it is very easy. You just have to see the main person क्या है, ठीक है। If it is प्रथम पुरुष, Madhyam Purush और उत्तम पुरुष। सो इसी के साथ हमारा ये लेक्चर फिनिश होता है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।
हे, सो आपको आज का लेक्चर कैसे लगा नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बता देना। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो किसके लिए रुके हो, लाइक कर दो। एंड इस वीडियो को जितने फ्रेंड्स तक शेयर कर सकते हो उतने फ्रेंड्स को शेयर करो ताकि उनकी भी दिमाग की बत्ती आपके जैसे खुल जाए। लास्टली, अगर ये वीडियो आपको किसी भी वे में हेल्प किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमें इससे बहुत खुशी होएगी। Thank you.